Hey friends, welcome back to the channel. पिछले हफ्ते हमने B D N F, that's brain derived neurotrophic factor के बारे में बात करी थी। ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। अगर आपने B D N F topic miss किया है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप productive brain page without space YouTube में सर्च करें और power of learning B D N F ज़रूर देखें, क्योंकि it's a very good learning, आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा। एंड productive brain पेज में हम लोग काफ़ी नॉलेज based टॉपिक्स ही शेयर करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक है transient hypofrontality. This is again a psychological term. दोस्तों, हम सुबह जब जल्दी उठते हैं, हम बहुत ही relax state of mind experience करते हैं। उस स्टेट ऑफ माइंड को आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा। उस समय आपको तंग करने वाला कोई नहीं होता। आप बहुत ही पीसफुल और self time experience and enjoy करते हैं। ये बहुत थोड़े समय के लिए होता है। उस स्टेट ऑफ माइंड को ट्रांजिएंट हाइपोफ्रंटैलिटी कहते हैं। और डिटेल में अगर जाए तो फ्रेंड्स, जब सुबह जल्दी उठते हो तो हमारा front portion of the brain, जिसे प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स कहा जाता है, वो शांत रहता है और बाकी part of the brain dominant हो जाता है। इट इज़ बिकॉज आपको अगेन डिस्टर्ब करने वाला या माइंड डाइवर्ट करने वाला एनवायरनमेंट नहीं होता सुबह। ओके, दैट्स अनदर रीज़न इसे हाई ट्रांजिएंट हाइपोफ्रंटैलिटी कहा जाता है। चलिए फ्लो चार्ट के माध्यम से समझते हैं। इस फ्लो चार्ट में ये बताया है कि ट्रांजिएंट हाइपोफ्रंटैलिटी को फ्लो स्टेट भी कहा जाता है। ओके, और जैसा कि मैंने आपको बताया, जो प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स है वो शांत रहता है, तो उस वजह से क्या होता है, हमारे ब्रेन में कॉर्टिसोल हार्मोन सिक्रीट जो होता है उसकी मात्रा कम हो जाती है। Cortisol hormone is also called as a stress hormone. जितना ज़्यादा आपके शरीर में कॉर्टिसोल हार्मोन रहेगा, इसका मतलब आप उतना ही ज़्यादा स्ट्रेस अपनी ज़िंदगी में लेते हो ऑन अ डेली बेसिस। और ट्रांजिएंट हाइपोफ्रंटैलिटी में आने के कारण कॉर्टिसोल हार्मोन हमारे शरीर में कम हो जाता है, जिसके वजह से हम कम स्ट्रेस लेते हैं अपनी ज़िंदगी में। और जिस हिसाब से कॉर्टिसोल हार्मोन कम होना हमारे लिए अच्छा है, उसी प्रकार there are two more hormones जो सही मात्रा में अगर सिक्रीट हो तो वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा साबित होता है। तो वो दो हार्मोन्स है, one is called as the dopamine and the second is called as serotonin. So these two hormones can also be referred as good hormone. ये हमारे शरीर में जितने सही मात्रा में सिक्रीट होगा, हम उतने ही इफेक्टिव होंगे, प्रोडक्टिव होंगे और आ, बहुत ही कंपोज nature के होंगे। ओके, ये फ्लो चार्ट में आप पढ़ भी सकते हैं, डोपामीन एंड सेरोटोनिन। अब हम बात करते हैं ब्रेन वेव्स की। हमारा ब्रेन जो है, अगर हम आ, अपने ब्रेन को स्कैन कराएँ तो हमें पता चलेगा कि हमारा ब्रेन जो है वो अलग अलग फ्रीक्वेंसीज़ में रहता है, जैसे कि बेटा, अल्फ़ा और थीटा। नॉर्मल ह्यूमन बीइंग जो है वो ऑन अ डेली बेसिस वो बेटा फ्रीक्वेंसी लेवल पे ही रहते हैं, लेकिन Transient Hypofrontality की वजह से क्या है कि हम अपने ब्रेन की फ्रीक्वेंसी को अल्फ़ा और थीटा लेवल पे भी लेके जा सकते हैं, जिस वजह से हमारा ब्रेन जो है बहुत ही रिलैक्स होगा और जितना आपका माइंड रिलैक्स होगा आप उतने ही ज़्यादा आप सटीक सोच पाएंगे, आप उतने ही कॉन्क्रीट आपके थॉट्स होंगे, उतने ही पावरफुल आपके आपकी इमेजिनेशंस की कैपेसिटी होगी और उतना ही ग्रोथ के आप और नज़दीक जा पाएंगे, क्योंकि जितना कंपोज्ड माइंड रहता है उतना ही पावरफुल आपके थॉट्स होते हैं। ओके, तो इसलिए जितने पावरफुल लोग हैं वो ज़्यादातर कुछ समय सुबह अकेले में बिताना चाहते हैं। Okay, so that is the basic reason. तो Transient Hypofrontality. तो होप आपको ये टॉपिक पसंद आया हो। तो ये है productive brain विदाउट स्पेस, आप सर्च कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, और ऐसे इस टाइप्स के बहुत ब्रेन के टॉपिक्स इसमें ऑलरेडी अपडेटेड है, तो आप उससे गो थ्रू कर सकते हैं उसमें। दोस्तों, अब बिकॉज हम लोग आसाम से हैं तो नॉर्थ ईस्ट india का बहुत ही बेहतरीन पार्ट है जिसे काफ़ी समय से नेग्लेक्ट किया गया है और अभी आसाम कुछ सालों से लाइमलाइट में आ रहा है। तो आसाम के बारे में मैं आपको बता दूं, Assam is a very very beautiful state और यहाँ की टूरिज़्म बहुत ही अच्छी है और यहाँ के लोग बहुत ही अच्छे हैं। तो आसाम में एक बहुत नामी टेम्पल है, उस टेम्पल का नाम है माँ कामाख्या टेम्पल, जो कि गुवाहाटी में सिचुएटेड है नीलांचल पर्वत पर, और ये उनमें से 108 शक्तिपीठ है। तो कभी भी अगर आप गुवाहाटी आए, आसाम आए, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप माँ कामाख्या टेम्पल ज़रूर विज़िट करें और माता जी का आशीर्वाद भी प्राप्त करें। तो इस वजह से क्या होगा कि आप आसाम को भी और नज़दीक से देख पाएंगे, समझ पाएंगे और टूरिज़्म का भी अच्छे से लाभ उठा पाएंगे। And this is all for today. We share knowledge that helps develop your skills. हम लोग जितने ज़्यादा एक दूसरे को स्किल्स को डेवलप करेंगे उतना ही सोसाइटी और डेवलप होगा और ब्रॉडर माइंडसेट वाला होगा। ओके, और Transient Hypofrontality के बारे में और एक चीज़ आपको बता दूं कि आप जितने नेगेटिव नेगेटिविटी से दूर रहेंगे, नेगेटिव टाइप के लोगों से दूर रहेंगे, उतना ही आप Transient Hypofrontality फेस को आप एक्सपीरियंस कर पाएंगे। This is all for today. Thank you.